हेलो एवरीवन, आप सभी गार्डनिंग लवर्स का मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ अपने इस hybrid gudhal की repotting का वीडियो शेयर करूंगी। तो सबसे पहले मैं ये बताऊंगी कि ये जो hybrid gudhal आजकल नर्सरीज़ में मिलते हैं तो इस इसकी roots में ये net pot लगा रहता है। तो अब मैंने इसके आसपास की मिट्टी हटा के इसको 15-20 मिनट के लिए पानी में ऐसे डुबो के रखा था। तो देखिए ऊपर से सारी मिट्टी इससे हट चुकी है और आपको ये नेट बास्केट आराम से दिखाई दे रही है। तो अब मैं इस net basket को इसकी रूट से अलग करूँगी। देखिए इसकी मैं कर चुकी थी, तब मैंने वीडियो नहीं बनाया था। मैं सेकंड वाली आ, ये पौधे का ये net pot आपको हटा के दिखाऊंगी। तो उसमें आप देख सकते हैं ये बाहर की roots तो आपको थोड़ी मोटी लग लग रही हैं और अंदर थोड़ी सी पतली हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि क्योंकि गुड़हल एक परमानेंट प्लांट है, तो इससे पहले repotting के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ कि हमारे परमानेंट प्लांट जो जब हम उन्हें पॉट्स में लगाते हैं तो जैसे ये मिट्टी के ऊपर ग्रो करते हैं, इनकी उन, उनकी सेम ग्रोथ मिट्टी के अंदर इनकी जड़ें भी वैसे ही ग्रोथ करती हैं। इसीलिए हमको बीच-बीच में जब पॉट रूट बाउंड हो जाता है तो उसे repot करना पड़ता है। तो अगर हम इस net pot को नहीं हटाएंगे तो शायद इस इतने अच्छी तरह से इसकी जड़ें डेवलप ना हो। तो इसके लिए मैं एक एकदम शार्प कटर की मदद से बहुत ही धीरे-धीरे मैं कोशिश करती हूँ कि कोई भी रूट डैमेज ना हो, लेकिन फिर भी मेरा प्लांट तो शौक में आएगा ही, क्योंकि हम उसकी जड़ों को निकाल के इस तरह से इस बास्केट को उससे अलग कर रहे हैं। तो आप जब भी इस तरह से किसी भी आ, आ, net pot को अलग करने जाएं, उससे पहले आप अपना कटर या कैंची जो भी यूज़ करें उसे अच्छी तरह से सैनिटाइज़ कर लीजिए, जिससे कोई इन्फेक्शन होने का चांस ना रहे। अब एक और क्वेश्चन आता है, ये red soil हमारे प्लांट्स के लिए अच्छी है या नहीं है। एक्चुअली ये red soil जिस जगह, क्यों हमारे प्लांट्स जिस जगह से आते हैं, मोस्टली आजकल पूना की तरफ से प्लांट्स आ रहे हैं, गुलाब और गुड़हल स्पेशली। तो पूना साइड की मिट्टी थोड़ी रेड होती है। ये हमने ज्योग्राफी में बचपन में पढ़ा है, लाल मिट्टी, काली मिट्टी, दोमट मिट्टी। तो उसमें जो जो लाल मिट्टी है वो ग्रेनाइट चट्टानों से टूट कर बनी होती है और इसमें आयरन बहुत मतलब अच्छा अच्छी क्वांटिटी में होता है। और साथ में ये सॉइल ना एसिडिक भी बहुत होती है और पोरस भी हो, बहुत होती है। तो नर्सरी में मोस्टली क्या होता है, मतलब वो कच्ची मतलब ज़मीन पे पौधे रखे होते हैं, तो वो इस तरह से पानी देते हैं कि वो ज़मीन भी ठंडी रहती है, तो उससे भी ये धीरे मॉइस्चर लेते रहते हैं। प्लस इसमें जितना भी पानी डालो तुरंत ड्रेन आउट हो जाता है। तो आपने देखा होगा कि घर पे लाके इसमें पानी अगर हम दें तो जब पानी देते हैं तो मिट्टी एकदम गीली गीली सी कीचड़ जैसी लगती है और थोड़ी देर बाद ही एकदम सू जब सूख जाती है तो एकदम पत्थर जैसी हो जाती है। तो थोड़ा सा घर में इसी red soil में अगर हम लगे रहने दें तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है वॉट मतलब पानी का थोड़ा मतलब ओवर वाटरिंग तो नहीं बोलूँगी, कभी अंडर वाटरिंग हो जाएगी, कभी ओवर वाटरिंग हो जाएगी, इससे कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। और स्पेशली गर्म के, गर्मी के टाइम पे अगर तुरंत पानी सूख जाएगा तो इतनी तेज़ हीट में थोड़ा हमारा प्लांट शॉक में आ जाएगा। तो अब देखिए, अब मैंने इस प्लांट को जो पहले एक बार पानी में धोया था, फिर से एक अच्छे से पानी, अच्छे पानी में फिर से एक बार वॉश कर रही हूँ। इसको अच्छी तरह वॉश, दोनों प्लांट को मैं अच्छी तरह से ऐसे इसकी जड़ें अच्छे से धो लूँगी। ऊपर भी जो मिट्टी लगी है लाल, उसको अच्छी तरह से वॉश करूँगी। और उसके बाद मैं इस पौधे को फंजीसाइड के पानी में कुछ देर के लिए भिगा के रखूँगी। फंजीसाइड इसलिए कि अगर आ, इन इन केस कोई इन्फेक्शन होने का चांस हो तो वो थोड़ा सा ओवरकम कर कर सके और अपने प्लांट को इन्फेस्टेशन से मतलब अपनी प्लांट की जड़ों को, क्योंकि अभी एकदम रूट बॉल से निकाल के हम मिट्टी में हम लगाएँगे तो किसी तरह का इन्फेस्टेशन हो उससे बचाने के लिए भी ये स्टेप थोड़ा ज़रूरी है। तो अब मैं गार्डन सॉइल ले रही हूँ, मैंने इसमें मिट्टी ली है एक भाग एक भाग मैं सैंड लूँगी और उसका आधा भाग लूँगी मैं कंपोस्ट। कंपोस्ट मैं अभी ज़्यादा नहीं ले रही हूँ और कंपोस्ट के लिए ना लें तो भी चलेगा, लेकिन क्योंकि मैं एक बार में सॉइल बना रही हूँ। और हाँ, ये साथ में जो मैंने red soil से हटाई थी गमले से, वो भी मैं इसमें मिक्स कर दे रही हूँ, जिससे मेरी मिट्टी एसिडिक और आयरन रिच बनेगी। तो और उसके साथ में कंपोस्ट आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसलिए क्योंकि एक बार में मैं आ, इसकी पॉटिंग कर दे रही हूँ तो सोच रही हूँ कि अच्छी रिच सॉइल में ही एक बार में इसकी पॉटिंग करें, इसीलिए मैं ये जो कंपोस्ट है वो मैं ज़्यादा नहीं मिलाऊँगी। जितनी भी मिट्टी और सैंड मैंने मिलाई है उसका आधा भाग मैं कंपोस्ट का दूँगी। तो उससे क्या होगा, ये जो गर्मी का टाइम है उसमें उस इस समय ये क्योंकि कंपोस्ट हमारी मॉइस्चर होल्ड करती है तो उसमें भी ये कंपोस्ट यूज़फुल होगा, क्योंकि मैं कोकोपीट अभी ऐड नहीं करूँगी। कोकोपीट अगर मेरा प्लांट शौक में तो आएगा ही, क्योंकि स्टार्टिंग में आप देखेंगे प्लांट। इसके साथ ये थोड़ी सी नीम खली पाउडर और फंजीसाइड भी ज़रूर, अगर नीम खली पाउडर ना हो तो फंजीसाइड तो ज़रूर से ही ऐड कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी स्टेप है अभी, क्योंकि इस तरह की अगर पॉटिंग हम करें तो। अब हम, अब देखिए मैंने इसके ड्रेनेज को अच्छी तरह से ढक दिया है थर्मोकोल से। तो आप ड्रेनेज होल को ढकने के लिए अपने घर से इस तरह से काफ़ी चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैं इसमें दे रही हूँ इप्सम सॉल्ट। मैं इप्सम सॉल्ट जड़ों के डायरेक्ट टच में नहीं दूँगी, उसके ऊपर एक पतली सी मिट्टी की लेयर लगा के फिर अपने पौधे को इसके ऊपर प्लांट करूँगी। तो इसके लिए क्योंकि इप्सम सॉल्ट भी बहुत ज़रूरी है हमारा पौधा जो अभी शौक में आया है उसकी रिकवरी के लिए। तो ये तो मैजिकल सॉल्ट है ही। तो अब मैं इस पौधे को अच्छी तरह से रख के और मैंने इसकी सॉइल को काफ़ी अच्छी तरह से दबा दबा के एक गमले में फिल किया था। ऐसे ही ऊपर से इसकी मिट्टी भी अच्छी तरह से दबा के, जिससे इसकी जो roots हैं वो अच्छी तरह से बैठ जाएँ उसमें। क्योंकि जब हम पानी देंगे तो आपने देखा होगा जब पहली बार पॉटिंग करने के बाद हम पानी देते हैं तो ये जो मिट्टी होती है थोड़ी सी अपनी जगह से शिफ्ट हो जाती है। थोड़े से गड्ढे तो बनते ही हैं, चाहे कितनी भी अच्छी तरह से हम दबा लें। तो इसलिए बाहर ना आए, इसीलिए अच्छी तरह से ऊपर तक कम से कम एक एक डेढ़ इंच करीब मैंने अच्छी तरह से मिट्टी दबा के ये फिल कर दिया है।
इसकी जड़ें।
तो अब एक और स्टेप मैं आपको बोलना चाहूँगी। repotting के बाद आप अपने पौधे को ऐसी जगह रखें जहाँ ब्राइट लाइट मिले, लेकिन सनलाइट ना मिले, कम से कम जब तक आपको इसमें नई ग्रोथ नज़र ना आए। और साथ में ही आपका ये प्लांट शौक में ज़रूर आएगा, तो इसकी पत्तियाँ थोड़ी सी मुरझाई या आ, मुड़ी दिखें तो आप इसे, इसकी पत्तियाँ तुरंत कट कर दें। और अब मैं इसमें पानी दे रही हूँ। इस पानी में मैंने जैसे कि इप्सम सॉल्ट मिलाया है, मैं दोनों प्लांटर में पानी दूँगी, जिससे और मैं तब तक पा, उतना पानी दूँगी कि इसके ड्रेनेज होल से वो बाहर आ जाए, लेकिन ज़्यादा भी नहीं दूँगी, इसीलिए थोड़ा-थोड़ा पानी दे के थोड़ा रुक के देखना चाहिए कि कितना पानी हम फर्स्ट टाइम हमारे पौधे को, को ज़रूरत है। तो जब तक इसके नीचे से पानी ना आए, आप उसमें अच्छे से पहली बार पॉटिंग करने के बाद अच्छे से पानी दीजिए, और फिर दोबारा पानी मैं तभी दूंगी जब ऊपर की सॉइल मुझे ड्राई नज़र आए।
Thank you for watching my video. Happy gardening to all of you.